बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का स्पोर्ट्स नेस्पर और मैं हूँ आपके साथ में धुरूबतरी आई पील अभी जारी है फैन्स को दिल्चस्प मुकाबले देखे लगातार देखने को मिल रहे हैं इस बीच कुछ टीमों के कप्तानों पर बैन होने का खत्रा लगतार मंटरा रहा है जी हाँ आज हम आपके सामने उन पांच खिलाडियों के नाम रखेंगे जिन से अगर इस सीजन में दो बार और गलती होती है तो सीधा-सीधा उन पर बैन लगाया जा सकता है फार्वडू प्लेसी, हार्दिक पांडिया और संजू सैमसंग इन तीन खिलाडियों का हिंट तो आपको वीडियों का थमनेल देखकर मिल गया होगा लेकिन इस सूची में दो और खिलाडियों के नाम शामिल है जी हाँ एक मैच में रोईच शर्मा की जगा मुंबई इंडियन्स की कमांड सभालने वाले सूर्य कुमार आदव और लखनू टीम के कप्तान केल राहूल भी इस लिस्ट में शामिल है जिन पर अभी तक यानि पांचों पर स्लो ओवर रेट के कारण 12 लाक रुपे का जुर्माना लगाया गया है बैन लगाये जाने वाले इस नियम के बारे में कि जब कोई टीम मानी दूसरी या तीसरी बार यही गलती दोराएगी तो तब कैसे उन पर एक्शन लिया जाएगा माल लीजिये कि इन ही 500 टीमों में से कोई टीम दूसरी बार यही गलती कर देती है तो फिर पूरी टीम पर जुर्माना लगाया जाएगा कप्तान का फाइन बढ़कर 24 लाग हो जाएगा और बाकी टीम के प्लेइर्स को मैंच फीस का 25% फाइन के तौर पर देना होगा वहीं किसी टीम दो़ारा तीसरी बार ऐसा करने पर कप्तान पर जो जुर्माना होगा वो 30 लाग का जुर्माना लगाया जाएगा और साथी साथ कप्तान को एक मैच के लिए बैन भी किया जा सकता है जबकि बाकी दसकी लाड़ियों पर मैच भी इसका 50% फाइन लगाए जाएगा तो आपको क्या लगता है कि क्या तीमों की ये गलतियों का सिलसिला रुक जाएगा या फिर मामला और आगे जाएगा जो भी है या फिर जो टीम इस सजा का भागिदार बन सकती है उसका नाम आप कमेंट सिक्षन में जरूर बता सकते हैं साथी साथ अरे भाई आई पील अभी जारी है लेटेस्ट अब्डेट्स त्वाने के लिए मज़ेदार लाइब शेशन्स देखने के लिए इंफोर्मेटिव वीडियो और शॉर्ट्स वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल के साथ आज ही जुड़ जाएए स्पोर्ट्स नेस को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे फिलाल के लिए दीजे इसाथ मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में